आज हम आरोह भाग दो गद्य खंड के अंतर्गत लेखिका महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित कहानी भक्तिन के प्रश्नोत्तरों की चर्चा करेंगे। इस कथा में पहला प्रश्न है, भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी और भक्तिन को यह नाम किसने दिया और क्यों दिया होगा? उत्तर है, भक्तिन का असली नाम लक्ष्मीन अर्थात लक्ष्मी था। लक्ष्मी का अर्थ है धन की देवी, लेकिन उसकी दशा अपने नाम से बिल्कुल मेल नहीं खाती थी। उसके जीवन में धन का बहुत अभाव था, इसलिए वो अपना असली नाम किसी से नहीं बताती थी। उसे यह नाम शायद उसके पिता ने दिया होगा, क्योंकि हमारे समाज में लड़की का पैदा होना लक्ष्मी अर्थात धन का आगमन माना जाता है। जब किसी के घर कोई कन्या पैदा होती है तो लोग बधाई देते हुए कहते हैं कि आपके घर में लक्ष्मी आ गई, इसलिए उसका नाम भी लक्ष्मी पड़ा होगा, जिसको गांव के लोगों ने बिगाड़ करके लक्ष्मीन कर दिया। वो अपना नाम इसीलिए लोगों से छुपाती थी क्योंकि लक्ष्मी का मतलब होता है धन की देवी, और लक्ष्मीन धन से बिल्कुल हीन थी। तभी वो निर्धनता के कारण महादेवी वर्मा जी के यहाँ मजबूरी बस नौकरी करने के लिए गई थी। अगला प्रश्न है, दो कन्या रत्न पैदा करने पर भी भक्तिन पुत्र महिमा में अंधी अपनी जेठानियों द्वारा घृणा व उपेक्षा का शिकार बनी रही। ऐसी घटनाओं से ही अक्सर यह धारणा चलती है कि स्त्री ही स्त्री की दुश्मन होती है। क्या आप इससे सहमत हैं? उत्तर है, भारत एक पुरुष प्रधान देश रहा है। मध्यकालीन भारत में तो बेटियों को बोझ समझा जाता था। समाज में आज भी होने वाली कन्या भ्रूण हत्याएं इसी मनोवृत्ति का प्रमाण देती हैं। साथ ही ये माना जाता है कि बेटी का विवाह करने पर वह तो दूसरे घर की हो जाएगी, जबकि बेटे से अपने वंश को आगे बढ़ने की इच्छा बनी रहती है। पुत्र को बुढ़ापे की लाठी माना जाता है और अंतिम समय में उनसे माँ बाप की सेवा की उम्मीद की जाती है। ऐसे ही दकियानूसी पुरातन पंथी विचार हमारे समाज में आज भी फैले हुए हैं। इसी कारण भक्ति भी पुत्र महिमा में अंधी जेठानियों की घृणा एवं उपेक्षा की पात्र बनी रही, क्योंकि भक्तिन के दो लड़कियां ही पैदा हुई और जबकि उसकी जेठानियों के लड़के पैदा हुए। इस कारण परिवार में भक्तिन का मान सम्मान नहीं था। उसकी जेठानियां और सास उससे दिन भर काम कराती थी। उसको खाने को भी रूखा सूखा और उसकी बच्चियों को रूखा सूखा खाने को मिलता था, जबकि परिवार में जो भी दूध दही घी होता था आराम से उसकी जेठानियां और उनके बच्चे लड़के उसका आनंद उठाते थे।
तीसरा प्रश्न है, भक्तिन की बेटी पर पंचायत द्वारा जबरन पति थोपा जाना एक दुर्घटना भर नहीं, बल्कि विवाह के संदर्भ में स्त्री के मानवाधिकार को कुचलने और कुचलते रहने की सदियों से चली आ रही सामाजिक परंपरा का प्रतीक है कैसे? उत्तर है, भक्तिन की बेटी पर पंचायत ने जबरन पति थोप दिया था। यह कार्य स्त्रियों के मानवाधिकारों के विरुद्ध है, अर्थात किसी भी महिला को जबरदस्ती विवाह के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। प्राचीन काल से ही नारी पर हर फैसला जबरदस्ती लागू कर दिया जाता है। विवाह जैसे गंभीर निर्णय भी वो अपनी मर्जी से नहीं ले सकती। लड़की को माता पिता की इच्छा से ही विवाह करना पड़ता है और यदि वह उसका विरोध करती है तो उसे समाज से बाहर कर दिया जाता है या उसे समाज के द्वारा तिरस्कार और अपमान का सामना करना पड़ता है। उसे अपनी पसंद और इच्छा के अनुसार जीवन साथी का चुनाव करने का अधिकार नहीं दिया जाता। यही भक्तिन की बेटी के साथ भी घटना घटित हुई।